Hello guys, मैं हूं अमित और भाई साहब इंडिया जो है वो जाना जाता है जुगाड़ के लिए। आप सभी को पता है कि हम लोग जो है जुगाड़ करने में तो सबसे आगे रहते हैं और उसमें ये बात करें गाइस अगर हमारी, तो हमने तो इतने जुगाड़ किए हैं जो कि वास्तव में कोई देखे तो वो भी सोचेगा कि यार क्या करते हैं मतलब। और इसी सीरीज में आज हम एक वीडियो लेकर आ गए हैं जो कि अनबॉक्सिंग से रिलेटेड है और ये भी एक जुगाड़ ही है, लेकिन गाइस ये थोड़ा सा अलग तरीके का जुगाड़ है, थोड़ा टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ जुगाड़ है। तो गाइज यहां पर आज हमारे पास में है ये ये गाइज एक ऐसा गैजेट है जो कि आपके फोन के कैमरा के साथ में जुगाड़ बन करके उसको कुछ अलग ही लेवल पर बना सकता है। तो देखते हैं गाइज इसके अंदर क्या है, फटाफट से शुरू करते हैं। आप लोग वीडियो के लिए लाइक का बटन जरूर से दबा देना। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि ऐसे ऐप के बारे में जो कि आपको बहुत काम आ सकता है, जो कि है Binomo. गाइस Binomo एक ऑनेस्ट ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको फोरकास्ट करना होता है कि किसी कंपनी के स्टॉक्स की वैल्यू ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, और अगर आप सही फोरकास्ट करते हैं तो आपको 90% तक का प्रॉफिट मिल सकता है। दोस्तों Binomo एक कंप्लीटली लीगल ऐप है जिसे आप गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आप स्क्रीन पर दिए गए promo code को यूज करेंगे तो आपको आपके डिपॉजिट के ऊपर डबल अमाउंट मिलेगा, यानी कि अगर आप चार सौ रुपये डिपॉजिट करते हैं तो आपको आठ सौ रुपये मिलेंगे। मैंने यहाँ पर पाँच सौ रुपये का फोरकास्ट किया और मुझे लगता है कि जो ग्राफ है वो ऊपर जाएगा, तो यहाँ पर मैं अप पे क्लिक कर रहा हूँ और अब हमें वेट करना है। गाइज मेरा फोरकास्ट सही था और यहाँ पर मुझे सात सौ रुपये मिल गए हैं और इस अमाउंट को बहुत इजीली चौबीस घंटे के अंदर अपने पेटीएम या फिर बैंक में विड्रॉ किया जा सकता है। और सबसे खास बात यह है कि इसका मिनिमम डिपॉजिट सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपए है। गाइज अगर आपको ट्रेडिंग नहीं आती तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से चेकआउट करने पर आपको मिलेंगे सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज अपने डेमो अकाउंट में, जिससे आप ट्रेडिंग सीख सकते हैं, डिफरेंट स्ट्रेटेजीज ट्राई कर सकते हैं। गाइज दो मिलियन से ज्यादा लोग Binomo ट्राई कर रहे हैं, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट चेकआउट कर लीजिए। और हम बढ़ते हैं अब अपनी वीडियो की तरफ। गाइज ये है मोबाइल के लिए एक लेंस किट जो कि आपके मोबाइल के ऊपर फिट हो जाएगा और आपके जो मोबाइल है उसके कैमरा को एक DSLR का इफेक्ट देगा। इसके ऊपर लिखा भी हुआ है माई Pocket DSLR, यानी कि आपके जेब में जो है वो एक DSLR कैमरा जो है वो आ सकता है। जबकि जो DSLR होता है वो तो बड़ा सा होता है, जेब में डाल के तो कभी नहीं घूम सकते, लेकिन कुछ ऐसा सेटअप होगा जिसकी मदद से थोड़ा सा इफेक्ट उस चीज़ का आ सकता है जैसे DSLR या फिर प्रोफेशनल कैमरास के अंदर होता है, क्योंकि हमारा जो फोन का कैमरा होता है बहुत ही छोटा होता है, उसमें सिंगल लेंस होता है, ज़्यादा कुछ पॉसिबल भी नहीं होता। हालांकि अब जो कैमराज हैं, जो मोबाइल है, उनमें कई सारे जो है लेंसेज आने लग गए हैं, कई कैमराज आने लग गए, लेकिन फिर भी गाइज कुछ ना कुछ चीज़ तो मिसिंग होती है। तो ये जो है शायद उसको पूरा कर सकता है या नहीं करेगा, I don't know, यही तो हमारा काम है। यहाँ पर है इसका बॉक्स, काफी प्रीमियम सा दिख रहा है। Pro two in one lens kit लिखा हुआ है, यानी कि इसके अंदर जो है दो लेंस है जो कि कैमरा के अंदर जो है काम करेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसके अंदर क्या क्या है। एक जो है 0.45x का वाइड एंगल लेंस है और एक 15x का macro lens है। और गाइस ज्यादा जो है कुछ इस बॉक्स के ऊपर लिखा नहीं है, बहुत ही क्लीन सा बॉक्स जो है वो यहाँ पर दिया हुआ है। तो फटाक से जो बॉक्स है उसको खोलते हैं गाइस। तो यहाँ पर गाइस क्या बात है, बॉक्स जो है वो एकदम क्लीन तरीके से खुला है। इसको रखते हैं साइड में। यहाँ पर जो है बॉक्स आ चुका है, इसके ऊपर लिखा हुआ है सिग्नी, है ना, और पीछे कुछ भी नहीं है यार। एक बात तो है, भले ही कुछ हो ना हो, लेकिन बहुत प्रीमियम यहाँ पर चीज है। इसको हाथ में लेकर के लग रहा है कुछ अच्छी सी चीज है। गाइस ये जो प्रोडक्ट है ये मैंने मंगवाया था अमेज़न से, तो उसका लिंक भी मैं कोशिश करूंगा अमेज़न का, अगर मुझे मिलता है तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे भी दूंगा। थोड़ा सा टाइम हो गया इसको मंगवाए, तो फटाक से अब इसको खोलते हैं। आ गया, और डब्बे में डब्बा। ये जो है पैकेजिंग थी जो कि बहुत अच्छी थी। इसके अंदर जो है ये गाइस एक लाइक का बटन है जो कि ये कहता है कि आप लोगों को इस वीडियो के लिए लाइक का बटन जरूर से दबाना है। तो गाइस देखो, मैं नहीं कह रहा, प्रोडक्ट कह रहा है, लाइक का बटन ये वाला, ये वाला दबा देना सब लोग, ठीक है। ये जो है गाइस मैनुअल है, लेकिन आपको पता है कि हम मैनुअल नहीं पढ़ते हैं। <laughs> मैनुअल तब पढ़ते हैं, तब पढ़ते हैं जब हम फंस जाते हैं। अभी तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। इसके ऊपर जो है इसकी डिटेल्स है, और इसके ऊपर गाइस दिखाया हुआ है कि कैसे कैसे आप इसको जो है यूज़ करेंगे। बहुत सारे सेटअप्स इस पे जो है बने हुए हैं, आप लोग देख ही सकते हैं। Thank you thank you लिखा हुआ है, देखो ये thank you रहा गाइस। और गाइस हम भी आपको thank you कहना चाहते हैं इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट यार सारी चीज़ें हमारी पूरी कर रहा है। अब जो बॉक्स है उस पर आते हैं। गाइस क्या बात है, मतलब एक बात तो माननी पड़ेगी, इतनी अच्छी अच्छी पैकेजिंग जरूर दे रखी है, और कुछ भले ही पता नहीं अंदर क्या निकलेगा क्या नहीं, लेकिन पैकेट जो है वो यार वाकई कमाल के। ये डब्बा भी मस्त था और इसके अंदर ये वाला डब्बा भी मस्त है। और गाइस नई नई चीज़ें खोलने में मज़ा ही आता है, और जब क्वालिटी अच्छी हो तो और भी मज़ा आता है। एक चैन है जो कि बहुत स्मूथली खुल गई है, और अब देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो गाइस ये एक होल्डर जैसा है, ये एक लेंस जैसा है, और ये गाइस थोड़ा सा हैवी है, भले ही छोटा सा है, लेकिन जैसा DSLR का लेंस होता है उसी क्वालिटी का है, कहीं ना कहीं मेटल का है। बिल्कुल ये चीज तो मैं कह सकता हूं, इसको हाथ में लेके अगर इसका ये कवर हटाऊं, गाइस एक DSLR जैसा लेंस यहां पर निकला है, लेकिन छोटा सा। हमारे जो लेंसेज है DSLR के इतने बड़े बड़े होते हैं, लेकिन ये इतना सा है। देखो इसका साइज देखो, और अभी तो पीछे का ढक्कन भी खुलेगा। ये लो गाइस, ये पीछे का ढक्कन भी खुल गया। और क्या बात है, इस पे लिखा हुआ है 0.45x wide angle lens। तो एक वाइड एंगल लेंस है, इसलिए जो है बाहर से इसका जो शेप है वो कर्व है, जो लेंस का शेप है वो मुझे दिख पा रहा है, पता नहीं आपको दिख रहा है या नहीं। यहाँ पे एक रेड कलर की जो है बाउंड्री दे रखी है। गाइस कुछ भी कहो, प्रोडक्ट अंदर से भी जो है प्रीमियम दिख रहा है। तो अभी तो इसको रख देते हैं क्योंकि इसमें शायद एक लेंस और भी है, और इसमें टू इन वन का सेटअप था। I don't know कि यही जो है टू इन वन का काम करेगा या नहीं करेगा, या पता नहीं क्या करेगा। जो हमारा एडेप्टर है, जो माउंट है, इस पे आते हैं, ये कैसे काम करेगा भाई, ये कहाँ लगेगा। चलो गाइज हमें भी देखो कुछ नहीं पता है, तो देखते हैं कहाँ फिट होता है।
अरे फिट हो गया, हो गया, हो गया, हो गया गाइस, ये हो गया। ये जो है, हाँ इसमें चूड़ी है जो कि ऐसे कसी जाएगी। और भाई साहब यहाँ पर ये फिक्स हो गया। और अब आप लोग भी जो है समझ गए होंगे, अगर मैं अपना फ़ोन लेता हूँ तो उसके ऊपर जो कैमरा है उस पर ये कुछ इस तरीके से लग जाएगा। अरे वाह गाइस, नहीं लग रहा कि ये एक DSLR जैसा सेटअप हो गया। यहाँ पे कैमरा है, ये बॉडी है कैमरा की, और ये जो है लेंस है। और अगर इसको हटा दे तो ये जो है पूरा ही कैमरा सेटअप वाला फील दे रहा है। देखो गाइस, जबकि मैंने अब भी आपके सामने इसको निकाला है। तो गाइज फिलहाल आप देख सकते हैं कैमरा का व्यू जो मेरा फोन है, क्योंकि ये चीज़ जो है फोन में ही लगती है। और अब मैं अपने फोन के कैमरा में देख रहा हूँ, और जब मैं इसको ऐसे घुमाता हूँ तो आप देख सकते हैं ये इस फोन का कैमरा भी आपको जो भी दिखा पा रहा है वो दिखा रहा है। आप देख सकते हैं कैमरा का साइज, यहाँ पर जो है लाइट है, इधर जो है मस्त खुला आसमान है। आप एक बार व्यू देख सकते हो कि किस तरीके का ये जो है कैमरा दिखा रहा है फोन का। और अब मैं आपके सामने इसको लगाने वाला हूँ गाइस यहाँ पर। अरे कैमरा किधर है गाइस, ये गया कैमरा, और इस पे लगाते हैं गाइस इसको। हाँ कौन सा कैमरा, कौन सा है, कौन सा है, कौन सा है, एक तो ये चक्कर, ये आ गया गाइस, लग गया, लग गया। अरे वाह गाइस, यहाँ पर जो है मैंने इसको लगा दिया है इसके ऊपर। और भाई साहब यहाँ पर जो व्यू है वो डेफिनेटली हो चुका है थोड़ा सा वाइड। अब उतनी ही दूरी से अगर आप मुझे देखेंगे तो गाइज आप लोग देख सकते हो कि मैं जो है थोड़ा वाइड फ्रेम आपको दिख रहा हूंगा। क्या बात है, जबकि मेरे फोन का कैमरा वही है, मैंने कैमरा चेंज नहीं किया। इसमें कई सारे कैमराज है, मैंने सेम यूज किया, बट अभी मैं आपको वाइड दिख रहा हूंगा। और जैसे ही मैं इस लेंस को हटाऊंगा, ये मैंने इसको हटा दिया, अब शायद जो है वाइड एंगल यहाँ पे आ गया होगा। देख मैं भी नहीं पा रहा हूँ, देख आप पा रहे हैं, लेकिन ठीक है एक बार इसको फिर से लगाता है गाइस, इस बार तो मैं अंदाजे से लगा दूंगा इसको। ठीक है, लग गया, सही पे लग गया ना। <laughs> वाह, क्योंकि मेरे को कैमरा दिख रहा है। तो गाइस ये है इसका कमाल। मैंने इसको हटा दिया तो सब जो है वापस से चौड़ा हो गया होगा, और फिर से अगर लगाएंगे तो ये हो गया होगा। और गाइज हमारा काम है आपको सब कुछ रियल टाइम दिखाना, तो आपके सामने लगा रहा हूं, आपके सामने यहां पर हटा रहा हूं। और अब अगर आपको मैं दिखाऊं तो आप देख सकते हैं गाइस ये है सामने का व्यू, सब कुछ चौड़ा हो गया, लाइट बड़ी दिख रही थी लेकिन अभी जो है ये छोटी दिख रही है। और आसमान भी आप देख सकते हैं गाइस, क्या खूबसूरत जो है नजारा, उधर सूरज है और क्या मस्त इफेक्ट उधर बन रहा है। तो गाइस कुछ इस तरीके से ये जो है काम कर रहा है। अब देखना ये है कि इसका जो टू इन वन सेटअप है वो कैसे काम करेगा। ये तो कर गया काम। और गाइस इसका जो जुगाड़ है वो पांच मिनट देखने के बाद मुझे अब समझ में आया कि इसमें दो लेंस कैसे हैं, और ये वास्तव में बहुत ही डिफरेंट है। मैंने तो नहीं सोचा था कि ऐसे काम करेगा। फिर से गाइस मैं अपने कैमरा को रख रहा हूं और इसको लगाता हूं सबसे पहले तो, ठीक है, ये जो है यहाँ से लगेगा और मैं गाइस इसको सेटअप कर लेता हूं पहले तो, ठीक है। तो आप जो है इसी में ही देख लो गाइस, फोन में ही फिलहाल। अब जो है गाइस देखो, ये जो सेटअप था ये तो मैंने आपको दिखाई दिया था, ये जो है कुछ इस तरीके से काम करता है। फोन के ऊपर ये लेंस लगा हुआ है और ये जो है चीजों को वाइड दिखाता है। जैसे कि अब ये नॉर्मल है कैमरा मेरा, और जैसे मैं इसको लगाऊंगा ये जो है वाइड हो गया। लेकिन गाइस एक मैक्रो लेंस का काम भी करता है। कैसे करता है? सिंपली ये जो पार्ट है ना, ये हाँ इसको मुझे पकड़ना पड़ेगा गाइस। और ये जो पार्ट है ना, ये ये खुल जाता है भाई। मैं कई देर देखा, ये हो गया अलग, ये लेंस अलग हो गया, इसमें दूसरा लेंस बच गया। और गाइस अगर अब आप फोन का नज़ारा देखेंगे तो आपको कुछ भी नहीं दिखेगा। गाइस अभी देखो आप मुझे क्लियर देख पा रहे हैं हमारे कैमरा से, लेकिन अब आप देखो ये है मोबाइल का कैमरा और इसमें अगर आप देखेंगे तो सब कुछ आपको ब्लर दिखेगा बिल्कुल। लेकिन इसकी एक खासियत है, अगर देखो नीचे ये पेपर पड़ा हुआ कुछ नहीं दिख रहा है साफ, लेकिन जैसे ही मैं इसको पास लाता हूं तो ये बन गया गाइस एक मैक्रो लेंस। और अब आप देखो कि इन छोटी-छोटी चीजों को कितना ज्यादा जूम कर करके दिखा रहा है। भाई साहब क्या बात है गाइस। अभी आपको आपके फोन में आप जो है देख लो कि ये चीजें कितनी बड़ी-बड़ी दिख रही हैं। पूरी स्क्रीन जो है उसमें मुश्किल से ये तीन चीजें दिख पा रही हैं, लेकिन असलियत में इतनी ही बड़ी है, ये चीज इतनी बड़ी है। लेकिन जैसे ही मैं इसको लाऊंगा हमारे कैमरा के सामने, आप लोग देखो भाई साहब ये इतना बड़ा कर करके कैसे दिखा रहा है इसको। और मैंने इस पूरे वीडियो के अंदर अपने नॉर्मल जो कैमरा है ना फोन का, उसका यूज किया था। मैंने ना तो जूम का यूज किया ना ही वाइड एंगल का यूज किया। ये नॉर्मल और सबसे अच्छा वाला कैमरा है फोन का। तो आप लोगों के सामने भाई दो में ही एक है। देखो सिंपली इसको सामने लाते हैं तो ये जो है इसको दिखा रहा है मस्त जो है जूम करके। अगर इवन मैं अपनी स्किन लाता हूं इसके सामने तो गाइस देखो, वाओ, ये मेरे हाथ के बाल वगैरह है। ये देखो गाइस, देखो गाइस बारीकी में जो अपने बाल हैं हाथ के वो कैसे दिख रहे हैं। और ये सब कुछ रियल टाइम हो रहा है गाइस, सब कुछ आपके सामने हो रहा है। देखो क्या बात है। अगर हाथ की रेखाएं देखें, हाथ की जो लाइंस है वो अगर देखें, ये देखो, ये देखो, ओ हो गाइस यहाँ पर देखो कितना क्लियरली मुझे मेरे हाथ के जो फिंगरप्रिंट्स हैं वो दिख रहे हैं। भाई साहब ये चीज मस्त है। और जैसे ही हम इस लेंस को इसके ऊपर रखते हैं ये एक नॉर्मल जो है बन गया। देखो मेरा हाथ भी इसमें मस्त तरीके से दिख रहा है। अब ये जो एक नॉर्मल लेंस बन चुका है, लेकिन जैसे ही ये खुलेगा अब ये जो है एक मैक्रो लेंस बन चुका है। <laughs> देखो गाइस अब जो है पता नहीं इसमें कुछ दिख रहा है या नहीं दिख रहा, अंदाजे से मैं इसको घुमा रहा हूँ। देखो भाई साहब, और गाइस यहाँ पर जो प्रिंट है, जो बारीकियां हैं उसको भी ये दिखा पा रहा है, तो इसको तो मैं करता हूँ बंद। और अब आपसे पूछना चाहता हूँ गाइस कि आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा। भाई साहब हम इतनी चीज़ें अनबॉक्स करते हैं, लेकिन उसमें से कुछ कुछ चीज़ें जो होती है ना वो यार इतनी अच्छी होती हैं, इतनी क्रिएटिव होती हैं कि वो दिल से पसंद आ जाती हैं। और ये चीज़ उनमें से एक है। इतनी सी चीज़ है, किसी भी फ़ोन पे लगाओ और भले वाइड एंगल देखो, भले ही जूम करके देखो, जूम भी नहीं, इसको मैक्रो लेंस बोलेंगे, जो कि छोटी चीज़ों को बड़ा दिखाता है एक माइक्रोस्कोप की तरह। तो दोनों काम सिंगल लेंस ही कर लेता है, हटाओ तो एक, लगाओ तो दूसरा। तो गाइस मुझे उम्मीद है कि आपको मजा आया होगा इस वीडियो में, आप कुछ ने आपने जो है कुछ नया देखा होगा, कुछ यूनिक देखा होगा। तो उस चीज के लिए, वीडियो के लिए लाइक का बटन दबाना जरूर से बनता है। आज के लिए इतना ही, चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी और मजेदार अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिए। तो चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।